अस्सलाम वालेकुम। आज के इस लेक्चर से हम एनिमल kingdom के phylums को स्टार्ट कर रहे हैं। तकरीबन नाइन phylums को हम स्टडी करेंगे। वैसे नए नए phylums भी बनते रहते हैं, अलेवन phylum अभी तक हो चुके हैं, बट हम कोर्स के मुताबिक जो इम्पोर्टेंट नाइन phylums हैं उनको डिस्कस करेंगे, जिनमें सबसे पहला phylum है phylum Porifera. क्योंकि ये सबसे पहला phylum है तो इसका मतलब है इसके अंदर जो Characteristics होंगे एनिमल्स होने के वो भी बहुत बेसिक लेवल के होंगे, बहुत सिंपल होंगे। फिर जैसे जैसे हम phylums में आगे बढ़ते जाएंगे सो एनिमल्स जो हैं वो कम्प्लेक्स एनिमल्स की तरफ मूव करते जाएंगे, वो phylums के अंदर Characteristics नई नई आती जाएंगी और बहुत सारी टर्मिनोलॉजीज हमने ऑलरेडी पहले स्टडी कर ली हैं, अब हमें आसानी हो जाएगी phylums को स्टडी करते हुए। ओके, phylum Porifera को स्टार्ट करते हैं। Porifera का जो वर्ड है इसका मतलब होता है pore bearers, यानी ये ऐसे एनिमल्स हैं जिनकी body के अंदर पोर्स होते हैं, छेद होते हैं, सुराख होते हैं, और इसी वजह से इन एनिमल्स को sponges भी कहा जाता है। स्पॉन्ज आपने देखा होगा, फोम जो होता है जिससे हम चीज़ें साफ़ भी करते हैं, ठीक है, और उसके अंदर चीज़ों को एब्जॉर्ब करने की, वाटर को एब्जॉर्ब करने की सलाहियत भी होती है। इसके अलावा sponges को नॉइस प्रूफ बनाने के लिए रूम्स को भी यूज़ किया जाता है। सो sponges की तरह इनके अंदर पोर्स होते हैं, इसलिए इन्हें sponges भी कहा जाता है। ओके, सबसे पहले हम हैबिटेट की तरफ चलेंगे, यानी ये रहते कहाँ पे हैं, आपको कहाँ पर ये मिलेंगे। सो इनकी जो हैबिटेट है वो marine water है, यानी सी वाटर, लेकिन कुछ स्पीशीज़ एक्वेटिक भी हैं जैसे स्पॉन्जिला, बट मोस्टली ये क्या है, मैरीन, यानी आपको समुद्री पानी के अंदर ये मिलेंगे। बॉडी लेयर की बात की जाए तो इन एनिमल्स की जो बॉडी लेयर है वो डिप्लोब्लास्टिक है, यानी इन एनिमल्स के अंदर सिर्फ दो बॉडी लेयर्स, जर्म लेयर्स मौजूद हैं, एक्टोडर्म एंड एंडोडर्म। मीजोडर्म इनके अंदर एब्सेंट है, मीजोडर्म की जगह मीजोग्लिया एक जेली लाइक मटेरियल मौजूद होता है। सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन की बात की जाए तो ये multicellular हैं, क्योंकि एनिमल kingdom के अंदर हमने सारे multicellular organisms animals को डाला है। जो यूनिसेलुलर एनिमल्स होते हैं उन्हें हमने phylum ओ सॉरी kingdom प्रोटिस्टा के अंदर स्टडी किया था, एनिमल लाइक प्रोटिस्ट, ठीक है। तो multicellular सारे एनिमल्स होंगे, बट इनके अंदर टिश्यू डेवलप नहीं हुए, ऑर्गन्स डेवलप नहीं हुए, और इसी वजह से इन एनिमल्स को पैराजोइक्स भी कहा जाता है। यानी एनिमल को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, parazoic and metazoic. Metazoic true animals होते हैं जिनके अंदर टिश्यूज़ और ऑर्गन्स बन चुके होते हैं, जबकि ऐसे एनिमल्स जिनके अंदर टिश्यूज़ और ऑर्गन ना हो उन एनिमल्स को पैराजोइक कहा जाता है। और पैराजोइक कैटेगरी के अंदर सिर्फ porifera kingdom phylum Porifera के एनिमल्स ही आते हैं। इसके अलावा जितने भी phylums हैं उनके एनिमल्स मेटाजोइक के अंदर मेटाजोइक के अंदर लाई करते हैं। सिमेट्री की बात की जाए तो इनकी body के अंदर कोई सिमेट्री नहीं होती, यानी आप इन एनिमल्स को एक प्लेन से काट कर कभी भी दो इक्वल हाफ में डिवाइड नहीं कर सकते, ये asymmetric होते हैं, ठीक है। क्योंकि ये बहुत बेसिक और पहला phylum है, इसलिए इनकी body के अंदर अभी सिमेट्री भी डेवलप नहीं, ठीक है। ये एसिमेट्रिक बेढंगी सी इनकी शेप होती है।
ओके, अब हम बॉडी की तरफ चलते हैं और डायग्राम के ज़रिए बॉडी की यानी इनकी स्ट्रक्चर को स्टडी करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर मैंने एक एनिमल ड्रा कर रखा है phylum Porifera का, इसे साइकोन आप कह सकते हैं, ठीक है, साइकोन जीनस की कोई स्पीशी है। तो ये एनिमल सबसे पहले तो आपने ये समझना है कि ये जितने भी एनिमल्स हैं phylum Porifera में, ये मूव नहीं कर सकते, ये एक जगह पर अपने आप को एंकर कर लेते हैं। जैसे प्लांट्स अपने आप को रूट के ज़रिए एंकर कर लेते हैं, इसी तरीके से ये रॉक्स पर या हार्ड सरफेसेस, ओशन की हार्ड सरफेसेस में अपने आप को एंकर कर लेते हैं और एक जगह पर स्टिल पड़े रहते हैं, ठीक है। ये इनकी एबिलिटी है, तो इसे इस इसलिए इन्हें सीडेंटरी भी कहा जाता है या सेसाइल भी कहा जाता है। ओके, ये तो हमें पता चल चुका कि ये मूव नहीं कर सकते। फिर ये let's suppose इस एरिया से किसी जगह पर एंकर हैं और ऊपर ये एनिमल ऐसे ग्रो कर गया है। अब हमें पता है कि ये इस एनिमल के अंदर टिश्यू नहीं है, बट ये multicellular है, तो इसका मतलब है इसका हर सेल इंडिविजुअली अपने तौर पर कोई काम कर रहा है, ठीक है। ओके, इनकी जब हम बॉडी स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर के अंदर कुछ आपको पोर्स नज़र आएंगे। ये यहाँ पर ब्लैक कलर में मैंने होल से ड्रा कर रखे हैं, इन्हें पोर्स बोलते हैं क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर पोर्स होंगे, इसी वजह से तो पोर बियर्स बियरर्स इन्हें कहा जाता है। इन पोर्स को कहा जाता है Ostia. ये जितने भी पोर्स हैं इन पोर्स को क्या कहा जाता है, Ostia. और अगर आप ऊपर की तरफ देखें एंड सरफेस पर, तो वहाँ पर आपको एक माउथ लाइक बड़ा पोर नज़र आएगा। इस पोर को बोलते हैं osculum, ठीक है, osculum. ये छोटे छोटे जितने पोर्स हैं ये क्या है, Ostia. और ये जो बड़ा पोर है जो टिप पर मौजूद होता है इसे osculum कहा जाता है। ओके, अब इनके अंदर जो खाली स्पेस है, जैसे यहाँ पर ये मैंने एक कट लगाया हुआ है, इसका मतलब है यहाँ पर अंदर इनके अंदर हम कैविटी दिखा रहे हैं, जो खाली स्पेस है उस स्पेस को स्पोंजोसील कहा जाता है या atrium कहा जाता है, ठीक है। ओके, अब ये Ostia, spongocoel और osculum क्या करते हैं, ये एक वाटर कैनाल सिस्टम जनरेट करते हैं या वाटर कैनाल सिस्टम बनाते हैं। इसका मतलब क्या है कि इन एनिमल्स के अंदर Ostia के ज़रिए पानी इंटर करता है और osculum के ज़रिए पानी बाहर निकलता है, ठीक है। इसकी वजह क्या है कि इन एनिमल्स के अंदर वाली वाल में क्वानोसाइट सेल्स मौजूद होते हैं जिनमें फ्लैजेला होती है, ठीक है। फ्लैजेलम, बहुत सारे फ्लैजेला मिलके क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं। इनकी बॉडी के अंदर स्पोंजोसील वाली कैविटी में मूवमेंट हो रही होती है फ्लैजेला की। अब वो मूवमेंट एक ऑर्गेनाइज्ड वे में होती है, इस तरीके से होती है कि पानी बाहर से अंदर आए और यहाँ से अंदर पानी आने के बाद ऊपर osculum से बाहर निकल जाए। तो हुआ क्या, क्वानोसाइट सेल्स ने वाटर करंट जनरेट किया जिससे वाटर कैनाल सिस्टम चल पड़ा और वाटर बाहर से इन एनिमल्स के अंदर आता है और अंदर से बाहर जाता है। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स इन एनिमल्स को मिलते हैं। कैसे, जैसे जब ये फूड खा रहे होते हैं तो पानी के साथ ही फूड इनकी बॉडी के अंदर दाखिल होगा ना, फिर वो फूड ये इंटेक करेंगे, ठीक है। इसके अलावा जो एक्सक्रीशन करेंगे स्पॉन्जोसील में, वो एक्सक्रीट करेंगे और वो एक्सक्रीशन इस वाटर कैनाल सिस्टम के ज़रिए बॉडी से बाहर निकल जाएगी।
इसी तरीके से रिस्पायरेशन के लिए ऑक्सीजन, नया नया वाटर जो फ्रेश वाटर है इनकी बॉडी के अंदर दाखिल हो रहा होगा। तो ये इनका एक वाटर कनाल सिस्टम है जो आपने बहुत ध्यान से याद रखना है। ओके, अब लेट्स सपोज इनकी स्ट्रक्चर को ज़रा और डिटेल से देखते हैं। इस एरिया को जूम इन कर लेते हैं। जब हम जूम इन करते हैं तो हमें इनका जो बाहर वाला एरिया नज़र आता है ना, उसे जब हम जूम इन करके देखते हैं तो बाहर वाला एरिया थिन एलोंगेटेड सेल से मिलकर बना होता है, जिसे जिन्हें एपिथेलियल सेल्स कहा जाता है। ओके, यानी बाहर वाला एरिया, बाहर वाली लेयर एपिथेलियल सेल से मिलकर बनी हुई है और इस लेयर को हम एक्टोडर्म भी कह सकते हैं। अब क्योंकि हमने बोला कि इनकी बॉडी के अंदर सिर्फ दो लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, तो अंदर वाली जो लेयर है जो हमें यहाँ बाहर से नज़र नहीं आ रही, बट अंदर जो लेयर बनी हुई है सेल्स से, उस लेयर में कौन से सेल्स हैं? क्वानोसाइट सेल्स हैं, या इनका दूसरा नाम है कॉलर सेल्स। सो अंदर वाली लेयर कॉलर सेल्स और क्वानोसाइट सेल्स से मिलकर बनी हुई है और इस लेयर को हम एंडोडर्म का नाम देंगे। ओके, इन दोनों लेयर्स के दरमियान, एक्टोडर्म और एंडोडर्म के दरमियान जो रीजन है, जेली टाइप मटेरियल है, उसके अंदर उसे मेसोग्लिया कहा जाता है। यानी मेसोडर्म नहीं है बट जेली लाइक मटेरियल मौजूद है जिसे मेसोग्लिया कहा जाता है, जिसके अंदर फर्दर कुछ स्ट्रक्चर्स मौजूद होती हैं। ओके, इसके अलावा यहाँ पर आपको एक ग्रीन कलर का सेल भी मैंने ड्रा करके रखा है आपके लिए। इस सेल को कहा जाता है पोरोसाइट। ये जो Ostia के जो पोर बने हैं ना, ये पोरोसाइट सेल्स, स्पेशल टाइप के सेल्स ये पोर्स बनाते हैं जिन्हें पोरोसाइट्स कहा जाता है। ये पोरोसाइट सेल्स इस तरीके से आर पार मौजूद होते हैं और इनके ये अंदर से खाली होते हैं और इस खाली एरिया को पोर बोलते हैं और इसे हम Ostia का नाम देते हैं। So porocyte, ostia, epithelial cells, choanocytes, flagella, ये सारी चीज़ें हमने स्टडी कर ली। मेसोग्लिया रीजन की तरफ चलते हैं। मेसोग्लिया रीजन के अंदर आपको एम्यूबोसाइट सेल्स मिलेंगे, यानी ऐसे सेल्स जो मेसोग्लिया रीजन के अंदर ट्रैवल करते रहते हैं, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते हैं। इनका बेनिफिट क्या होता है कि ये फूड पार्टिकल को लेते हैं, किसी जिस सेल को फूड की डेफिशिएंसी है या फूड की ज़रूरत है उसे फूड प्रोवाइड कर दिया। इसके अलावा ये अंदर कुछ प्रोटीन्स की स्ट्रक्चर्स बनाते रहते हैं, जैसे स्पिक्यूल्स बनाते हैं, स्पॉन्जेंस बनाते हैं, जिन्हें अब अभी हम थोड़ी देर में देखने वाले हैं। सो ये इनके डिफरेंट फंक्शंस हैं। इसके अलावा कुछ और सेल्स भी होते हैं जो कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में हेल्प करते हैं। ओके, लेट्स से यहाँ पर मेसोग्लिया के अंदर कुछ प्रोटीन्स मौजूद हैं जिन्हें, सॉरी प्रोटीन्स नहीं, स्पिक्यूल्स मौजूद हैं। ठीक है, प्रोटीन्स की तरफ भी आते हैं, स्पिक्यूल्स मौजूद हैं। अब स्पिक्यूल्स क्या हैं? स्पिक्यूल्स सिलिकॉन या कैल्शियम से बने हुए हार्ड स्केलेटन के स्ट्रक्चर्स हैं। ये समटाइम इनके इस तरीके से बाउंड्री यानी इन एपिथेलियल सेल से बाहर भी निकल जाते हैं और एक प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे होते हैं अदर एनिमल्स को, और कांटेदार सी स्ट्रक्चर भी बना देते हैं। ठीक है, और जबकि जब ये मेसोग्लिया के अंदर प्रेजेंट है, क्या फंक्शन है? ये एक हार्ड स्केलेटन प्रोवाइड करते हैं ताकि ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करें और स्केलेटन प्रोवाइड करें।
स्पिक्यूल्स किस किस चीज़ से मिलकर बने हुए हैं? सिलिकॉन और कैल्शियम से। यानी कुछ एनिमल्स के अंदर, कुछ पोरीफेरस के अंदर जो स्पिक्यूल्स प्रेजेंट होंगे वो कैल्शियम के होंगे, कुछ के अंदर सिलिकॉन के होंगे, कुछ के अंदर दोनों टाइप के मौजूद हो सकते हैं। इसके अलावा इनकी बॉडी के अंदर स्पॉन्जिन एक फाइब्रस स्ट्रक्चर भी मौजूद है, यानी प्रोटीन्स भी मौजूद होती हैं। ये क्या करती हैं, इन एनिमल्स को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती हैं और सॉफ्ट भी बनाती हैं। और ऐसे ऐसे पोरीफेरास जिनके अंदर स्पॉन्जिन मेसोग्लियन रीजन के अंदर ज़्यादा हो और स्पिक्यूल्स कम हो, तो ऐसे जो एनिमल्स हैं वो क्या होंगे, वो फ्लेक्सिबल से होंगे, स्पॉन्ज टाइप होंगे और इनको बाथिंग के लिए यूज़ भी किया जाता है, नहाने वगैरह के लिए एज अ स्पॉन्ज भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि इनकी बॉडी के अंदर स्पिक्यूल्स कम हैं और स्पॉन्जिन ज़्यादा हैं। जो और स्पॉन्जिन की क्वालिटी क्या है कि ये इन्हें फ्लेक्सिबल सॉफ्ट बनाता है और पोरस बनाता है, और इसलिए इसे इन फंक्शंस के लिए भी यूज़ किया जाता है। सो होपफुली आपको स्ट्रक्चर कंप्लीटली समझ आ चुकी होगी। अब इस स्ट्रक्चर की बेस पर आगे कुछ और Characteristics हैं उन्हें स्टडी करते हैं। Nutrition इन इनको हम holozoic nutrition बोलेंगे। और nutrition में ये क्या चीज़ें लेते हैं, जितने भी एनिमल्स होते हैं वो holozoic होते हैं, यानी ऑर्गेनिक मैटर को खाते हैं और बॉडी के अंदर लेके जाते हैं, डाइजेशन करते हैं और उससे जो न्यूट्रिएंट्स रिलीज़ होते हैं एब्जॉर्ब करते हैं। इस मेथड को holozoic nutrition कहते हैं। ओके, ये खुराक में क्या खाएंगे, बैक्टीरिया और जो स्मॉल प्लांट प्लांट बॉडीज़ हैं और एनिमल स्मॉल बॉडीज़ और स्ट्रक्चर्स हैं, इनकी बॉडी के अंदर जब एंटर होंगी ये उन्हें ईट करते हैं। सेल्स के अंदर इनके एंटर होता है वो फूड और वो यूटिलाइज होता है थ्रू रिस्पायरेशन। रिप्रोडक्शन की बात की जाए तो इनकी बॉडी के अंदर हमें दो टाइप की रिप्रोडक्शन देखने को मिलती है, asexual reproduction and sexual reproduction. Asexual reproduction दो टाइप की होती है इनके अंदर, budding and fragmentation. Budding आप जानते हैं कि एक छोटा सा बड निकल आया, वो सेपरेट हुआ, एक नया ऑर्गेनिज्म बन गया। और fragmentation क्या होता है कि अगर आप इनको काट दें, let's say किसी वजह से इनको कट लग जाए और उनका कट जो है वो सेपरेट होकर गिर जाए, तो वो एक नया एनिमल बना देगा, क्योंकि इनके अंदर कोई टिश्यू सिस्टम तो है नहीं, हर सेल के अंदर एबिलिटी है कि वो नया ऑर्गेनिज्म बना दे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होती है कि इनकी बॉडी के अंदर गैमीट्स बनते हैं, एग और sperm, different stages different time के अंदर एग और स्पर्म्स बनते हैं। और let's say किसी दूसरे एनिमल ने, सेम स्पीशी के दूसरे एनिमल ने स्पर्म प्रोड्यूस कर दिया, इन्होंने भी किया, बट स्पर्म की इनके टाइमिंग डिफरेंट थी और यहाँ पर एग रेडी पड़ा था, यहाँ से स्पर्म एंटर हुआ, यहाँ पर एग के साथ फ्यूज़ किया और जाइगोट बना। जाइगोट थोड़ा सा डेवलप होगा इनटू लार्वा, और लार्वा इनकी बॉडी से निकल कर मूव करता जाएगा, किसी जगह पर ठहर कर वहाँ से एक नया ऑर्गेनिज्म बना देगा, ठीक है। या फिर ऐसा होगा कि इनका अपना ही रिलीज़ किया हुआ स्पर्म इनके एग के साथ मैट करेगा, फ्यूजन होगी, जाइगोट बनेगा, लार्वा बनेगा, लार्वा मूव करेगा। सो आपने यहाँ पर देखा कि porifera का जो लार्वा है वो मूव कर सकता है, बट इनकी एडल्ट फेज जो है वो एक जगह पर ठहरा होता है, सेसाइल होता है, सीडेंट्री होता है।
ओके, फिर आ गई बात स्पॉन्जन की। स्पॉन्जन को ऑलरेडी हमने स्टडी कर लिया, एक फाइब्रस सब्सटेंस होता है जो कि इन एनिमल्स के स्केलेटन को सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल बनाता है, जबकि स्पिक्यूल एक हार्ड स्केलेटन है, यानी जिनके अंदर स्पिक्यूल मौजूद होगा वो एनिमल्स क्या होंगे, हार्ड स्केलेटन के होंगे और उनका जो हार्ड स्केलेटन है वो सिलिकॉन और कैल्शियम से मिलकर बना होगा, यानी स्पिक्यूल्स कैल्शियम और सिलिकॉन से मिलकर बने होंगे और ये एडिशनल प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड कर रहे होंगे। सो होपफुली तकरीबन सारी चीज़ें मैंने क्लियर कर दी हैं, आपको लेक्चर अच्छे से समझ आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त दें, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।